वेट लॉस करने के लिए पहली एक्सरसाइज है जंपिंग जाट इस क्लासिक कार्डियो एक्सरसाइज को करने से फुल बॉडी फैट कम करने के साथी रुदै की गती को बढ़ावा मिलता है इसे कम स्बिट से स्टार्ट करे और समाई के साथ गती बढ़ाते जाए दूसरी एक्सरसाइज है स्कॉट लगाना स्कॉट लगाने के लिए सबसे पहले पैर खुल के खड़े हो जाए उसके बाद में अपने दोन हाथों को फोल्ड करते हुए कंदो को उपर रगते उसके बाद में पैरों को बेंड करते हुए नीचे बैट जाना है और बाद में सिधा खड़े हो जाना है इस उटने बैटने वाली इस एक्सरसाइज से बेसिकली लोर बोड़ी फैट कम करने में मदद मिलती है हैमिस्ट्रिंग और पैरों की टोनिंग भी होती है इसे करते समय पीट को सिधा रखे तीसरी एक्सरसाइज है रशी कुद्ना स्कीपिंग या रशी कुद्ने से हार्ट रेट बढ़ता है ओर ओल फैट और कैलेरी बर्न होती है और पसे ना निकलने से सरीर के टॉक्सिंस बाहर निकलने में मदद मिलती है तो आपको डेली इस रशिक उदने वाली जंपिंग का भी एक्सरसाइज करना है चवती एक्सरसाइज है पूश अप लगाना पूश अप करने से फैट कम करने और पीट को स्ट्रेंथ देने में काभी हेल्प मिलती है 30 सेकंड होल करने से सूर्वत करे फिर धीरे धीरे इसे बढ़ाते जाए पूश अप लगाने से कमर के हिस्से पे खिचाओ मैसुस होता है जिसके कारण बेली फैट कम करने और वेट लॉस करने में काभी मदद मिलती है तो इस तरह से आपको रोजाना पूशब का भी एक्सरसाइज करना है पाचवी एक्सरसाइज है माउंटेन क्लाइमबर माउंटेन क्लाइमबर पेट की चरबी जल्दी कम करने के लिए आसान घरेलू आयाम है इसके 15 रेप्स करने के साथ सुर्वत करे और दीरे दीरे संक्या बढ़ाते जाए तो इस तरह से आपको रोजाना माउंटेन क्लाइमबर का भी एक्सरसाइज करना है छटवी एक्सरसाइज है वाकिंग करना तेजगती से हर रोज आदा घंटे चलने से पैरो को मजबूती मिलती है पोच्चर बेतर होता है ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहता है और कैलरी बर्न होने से वजन कम होता है वाक और और हेल्द के लिए सबसे वेस्ट वायम होता है तो इस तरह से आपको रोजाना इन छे एक्सरसाइज को करना है